हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें Study IQ IAS हिंदी हलो दोस्तों स्वागत है आप सबका Study IQ IAS हिंदी पे और International Relations की सिरीज में हम भारत और उसके पडोसी देशों के संबंधों को विस्तार से पड़ चुके हैं मतलब बहुत ही शांदार तरीके से यानि कहीं से भी question आता है आप हर question attempt करने की condition में रहेंगे आपको मेरे content का पता है आज हम शुरू करेंगे India-US relations के बारे में ठीक है तो जब हमारे पडोसी देश निपट गए मतलब पडोसी देशों के साथ संबंध हमारे बहुत अच्छे से cover हो गए तो अब हम विश्व के दूसरे देशों की तरफ बढ़ते हैं तो आज हम इंडिया-अमेरिका relation की शुरू आद करते हैं सबसे पहले यदि हम छेत्रफल या फिर इसकी भोगोली का वस्तिती को देखें तो भारत और USA के बीच में काफी दूरी देखने को मिलेगी आप लोगों को या नि सहीमत राज्य अमेरिका में 50 राज्य हैं यदि हम छेत्रफल के दृष्टि कोन से देखें तो USA रश्या कैनेडा और चाइना के पश्चात पौर्थ सबसे बड़ा देश हैं और यदि हर छेत्र में देखें चाहे एकनॉमी के छेत्र में चाहे रक्षा के छेत्र में चाहे सेन्य छमता के छेत्र में चाहे अंतर राष्ट्रिय मामलों में सक्रियता को लेके सक्रियता है सनलगनता के छेत्र में अमेरिका एक महत्वपूर्ण देश रहा है अभी मैं पूरी हिस्ट्री पे चलूंगी आप लोगों को इस बात का ज्यान होगा मैंने पहले भी शामिल नहीं हुआ भारत नैम की तरफ चला गया वह एक अलग बात है 1990 में यूससर का विगटन हो जाता है तो सबसे बड़ी शक्ति कौन बना? USA बना यानि एक ध्रूविय विश्व की स्थापना हम देखते हैं और USA को विश्व के केंद्र के तोर पे विश्व ने देखा है तो USA की जो चमताएं हैं उन पे संदेह नहीं किया जा सकता कतई अब हम एक बार संबंधों की प्रिष्ट भूमी में जाएंगे भारत और अमेरिका के संबंधों की प्रिष्ट भूमी में तो दोस्तों आपको आज जो इंडिया और अमेरिका के संबंध देखने को मिल रहे हैं काफी सकारात्मक दिशा में, मैं अभी सहियोग के छेत्रों की डिटेल से बात करूंगी, ये संबंध हमेशा से ऐसे नहीं रहे हैं, भारत और USA के संबंधों में भी हमें उतार चड़ाओ देखने को मिला, 1947 से पहले की तो हम बात करेंगे नहीं, क्योंकि 1947 से पहले हमारे देश पे ब्रिटिश शाशन था, है ना, तो हमारी कोई स्वतन त्रविदेश निती नहीं थी, यदि हम 1947 के बाद की बात करें, तो अभी मैंने बताया, विश्व दो गुटों में बटा था, एक तरफ था, ये मैं सब पढ़ा चुकी हूँ, बस एक बार क्विक रिवीजन के पाध्यम से गुटों से निरपेक्ष रहने की निती अपनाई, इसलिए भारत के साथ अमेरिका के संबंध 1947 के बाद से बहुत बहतरीन नहीं थे, यदि हम अपने पडोसी देश की बात करें पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान अमेरिका के सैन्ने गुट में शामिल हुआ, तो पाकिस्तान के साथ अमेरिका के संबंध बहतरीन थे, और यहां से भी आपको एक बाद समझनी चाहिए, भारत का शत्रू पाकिस्तान, पाकिस्तान का मित्र अमेरिका, दोनों, मित्र देश, मतलब समय काल परिस्तिती के अनुसार संबंधों में परिवर्तन होता रहता है लेकिन मैं यदि 1947 के बाद की बाद करूँ विशेश तोर पर 1950 के दशक के बाद की जब पाकिस्तान अमेरिका के सेन्य गुट में शामिल हो गया था उसके बाद की बाद करू तो भारत के साथ USA के संबंध भारत के बहतर नहीं रहे है आपको बिल्कुल डिटेल में नहीं जाना कि किस राश्ट्रपती के काल में क्या हुआ मेरे पास बहुत माटीरियल था ठीक है वो पढ़ने का कोई लाभ आपको नहीं मिलेगा जो बिल्कुल कोर कोर चीजें है वो आपको पढ़ना चाहिए क्योंकि यदि इंडिया और USA से रिलेटिड दोस्तों कोई भी कोशन आता है तो वो करेंट इवेंट पे बनेगा प्रिष्ट प्रूमी आपको बस समझ के लिए पता होनी चाहिए कि भारत और अमेरिका के संबंधों का विकास कैसे हुआ है ठीक है तो ध्यान रखिएगा यदि हम देखें 1947 में भारत की स्वतंतरता प्राप्ति के बाद की अधिकान शब्धी में अमेरिका ने अपनी सामरिक आउशक्ताओं के संदर्व में दक्षिन एशिया को शुरुवाती दोर में अमेरिका ने जादा महत्व नहीं दिया और बाद में जब दक्षिन एशिया को महत्व देना शुरू किया तो अमेरिका का एक बड़ा साज्यदार देश बना पाकिस्तान भारत ने मैंने भी बताया गुटों से निर्पेक्ष रहने की निती अपनाई क्यों क्योंकि भारत कहीं ना कहीं ना तो अमेरिकी गुट में शामिल हुआ ना सोवियत गुट में क्योंकि भारत गुट निर्पेक्ष आंदोलन का समर्थन कर रहा था और किसी भी महाशक्ति से संबध्ध होना नहीं चाहता था क्योंकि भारत अपनी स्वायत्ता जो अपनी स्वायत्ता है उसको अत्यंत महत्वपूर मानता था हमें इतनी मशक्कतों के बाद 1947 में आजादी मिली यदि हम आजादी के बाद भी किसी गुट से जुड़ते तो हमारी आंतरिक नितिया बाहिये नितिया उस गुट से प्रभ कि बहुत भैतरीन संबंद 1947 के बाद से हम दोनों के नहीं देखने को मिलते हैं अब यहां पर मैं बताओं कि कुछ एक साहायता के तोर पे अमेरिका भारत को जैसे आप देखोगे कि स्वतंतरताबाद के दो दशकों में विशेश तोर पर गेहुं कि आपूरती के लिए भार पर निर्भर रहा है जिसे 1960 के दशक के मध्य में राजनितिक मतभेदो के कारण निलंबित कर दिया गया था 1960 के दशक में इस प्रोग्राम को निलंबित कर दिया था USA के दुआरा थीक है तो यह आपको बेसिकली 1947 से 1990 के दशक में यही सब देखने को मिलेगा लेकिन यहां प हम कहने को तो USSR के गुट में शामिल नहीं हुए लेकिन इंडारेक्टली एक संकेत तो था कि USSR के साथ हम शांती संधी कर रहे हैं तो हमारी निकटता USA की तुल्ला में USSR के साथ जादा है है ना 1971 की शांती संधी हुई और हर छेतर में USSR के साथ हमने सहयोग करना शुरू किया ठीक है तो ध्यान रखिएगा 1960 के देशक में जब चीन रूस संबंधों के मध्ये दरार गहरी हो गई थी तो अमेरिका का जुकाओ चीन की ओर तो था USSR का जुकाओ भारत की ओर गहरा हो गया था और USSR के साथ 1971 में 20 वर्षिये शांती संधी हमारी होती है USSR ने सामरिक सर पर छेत्रिय प्रतिवद्वंदियों के विरुद भारत को महत्वपूर्ण सुरक्षा प्रदान की है न USSR एक बहतरी मित्र के तोर पे हमारे साथ पेश आया चुरुआती दोर से ही लेकिन इस सिस्टम में एक फेर बदल होता है 1990 के दशक में अब USSR का हो गया विग्टन अब भारत कहां जाए अब भारत को एक ऐसे Üसे राष्ठर के साथ अपने संबंधों को हर दिशा में आगे लेके जाना था जो विश्व की महाशक्ति बन चुका था एक दृबी विश्व की स्थापना हो चुकी थे हैं कूरे विश्व का एक ही धृव अमेरीका हर छेत्र में चाहे आर्थिक छेत्र हो, चाहे सैनिक छेत्र हो, चाहे रक्षा हो, चाहे तकनीक हो, विज्ञान प्रोध्योगी की हो, चाहे वैश्विक संदर्भों में सनलगनता हो, हर छेत्र में USA सर्वस्त्रेश्ट के तोर पर उभर की आया 1990 के दशक में. तो जो हमारे संबंधों में एक नकारात्मक्ता हमें दिखती है 1947 से 90 के बीच में उस नकारात्मक्ता को स्माप्त करने का प्रयास हमने 1990 से लेके 2000 के बीच में किया लेकिन 1990 से 2000 के बीच में भी हमें कई प्रकार के व्यवधान देखने को मिले आपको याद होगा 1998 में परमाणू परिक्षन करता है भारत और परमाणू परिक्षन करने पर यूएस से नाराज़गी जाहिर करता है और भारत पर कई प्रकार के सेंक्षन लगा देता है एक बार संबंधों में फिर से हमें खटास देखने को मिलती है लेकिन ये खटास जादा लंबी चोड़ी नहीं रहती है उसके पीछे रीजन है 2000 में अमेरिका के राष्ट्रपती भारत की आत्रा करते है और भारत को एनपटी पे हस्ताक्षर करने के लिए मनाने का प्रियास करते है लेकिन भारत का शुरुवाती दोर से ही स्टैंड ये रहा एनपीटी को लेके प्रमाणू अप्रसार संधी को लेके ये संधी विभेद पूर्ण है, विभेद भाव पूर्ण संधी है, ये संधी प्रमाणू संपन और गैर प्रमाणू दुनिया को विभाजित करती है, या तो प्रतेक राष्ट्र प्रमाणू हतियारों का त्याग करे, इस विभेद परक होने के चलते भारत NPT पे साइन नहीं करता है और अमेरिका के राष्ट्रपती वापस लोड़ जाते हैं लेकिन तो कि 2000 तक आते आते भारत की स्थिती में काफी चेंजिस आते हैं भारत 1990 में LPG को अपना लेता है ध्यान रखेगा उदारी करण नीजी करण वैश्वी करण उसके बाद भारत अपनी अर्थ व्यवस्था को खोल लेता है भारत की जनसंख्याब देखिए अमेरिका को एक बड़ा बाजार चाहिए भारत हर छेत्र में आगे पढ़ने के लिए अमेरिका के एक्सपर्टीज की जरूरत पढ़ेगी है ना और अमेरिका के लिए ये बिसिकली अवसर था कि अमेरिका की कंपनियों को अमेरिका के उद्योगों को भारत जैसा एक बड़ा मार्किट मिल जाएगा तो ऐसे में भारत इतना महत्वपू और वास्तव में 2000 के बाद से भारत अमेरिका संबंधों का एक नया दोर शुरू होता है। ये क्रक समझ में आ रहा है आप लोगों को बेसिकली तीन फेज याद रखने हैं। मैं एक बार लिख के बता देती हूँ। बहुत डिटेल में फेजिज में मत जाना वैसे तो 1947 से 1990 के बीच में भी 3-4 फेज आएंगे लेकिन प्रिष्ट भूमी में इतना समझने की आपको कतई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे संबंध जादा अच्छे नहीं दिखते हमको 1990 से लेके 2000 तक संबंधों को बहतर बनाने का प्रियास दोनों तरफ से होता है। यहाँ पे मैंने आप लोगों को 1998 से लेके 2000 के बीच के संबंधों की नकारात मकता भी बता दी। जब भारत का प्रमानु परिक्षन होता है और अमेरिका सेंक्षन लगा देता है। लेकिन यदि हम देखें 2002 के बाद से यह संबंध हो थी बहतर तरीके से आगे बढ़ते हैं। यह एक छोटी सी प्रिष्ट भूमी है इंडिया अमेरिका रिलेशन्स की। और ध्यान रखेगा अमेरिका भारत से 1947 से 90 के दशक में इसलिए भी चिड़ा रहता था एक तो अमेरिका किसी गुट में शामिल नहीं हुआ। मतलब USA के गुट में शामिल नहीं हुआ। दूसरा भारत ने मतलब भारत शामिल नहीं हुआ। दूसरा भारत ने गुट निरपेक शांदोलन का नित्रित्व किया। तीसरा अमेरिका दक्षिन जो हिंद महासागर है उसमें अपना प्रभाव स्थापित करना चाहता था और उसे भारत जैसे देश की जरूरत थी कि सहायता की जरूरत थी लेकिन भारत ने इस पश्ट शब्दों में इंकार कर दिया। चोथा 1971 में USSR के साथ हमारी शांती संधी हो जाती है। ये बता चुकी हूँ सोवियसंग का विग्टन हो गया और फिर हम नए सिरे से हमने संबंधों का आकलन किया और हमने ये पाया कि विश्व की एक मात्र महाशक्ती अभी USA बन चुका है तो USA के साथ हमें अपने संबंधों को बहतर बनाना चाहिए। और 1998 से 2002 के बीच में क्या क्या हुआ ये सारी बाते हमने पढ़ी। 2004 में एक महत्वपूर्ण बात होती है भारत और USA दोनों देशों ने अपने द्वी पक्षिय संबंधों को सामरिक भागीदारी में परिवर्तित कर लिया यानि सामरिक भागीदार बन जाते हैं 2004 में भारत और USA से और शीत युद के बाद से अलग-अलग वैश्विक समस्याओं या फिर अलग-अलग उद्देशों को लेके भारत और अमेरिका वर्तमान में बहतरीन संबंध शेयर करते हैं चाहे वो चाइना की बढ़ती शक्ति या चाइना की आक्रमक्ता को संतुलित करना हो भारत और अमेरिका मिलके ये काम कर सकते हैं चाहे समुंदरी सुरक्षा सुनिश्चित करने की बात हो जहां तक समुंदरी सुरक्षा की बात है दोस्तों तो मैंने इंडो-पैसिफिक रीजन जब आप लोगों को पढ़ाया या इंडियन ओशन पढ़ाया तो मैंने आपको बार-बार एक बात बोली थी free navigation है ना की बात करता है USA और भारत तो ऐसे में समुंदरी सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए भी दोनों देश बेसिकली समाना अंतर तोर पे सहयोग कर रहे हैं अंतर राष्ट्रिय आतंकवाद का सामना करने जैसे मुद्दों पे आतंकवाद के दंश को भारत ने भी जेला है और आतंकवाद के दंश को अमेरिका ने भी जेला है है ना तो आतंक वाद को लेके दोनों देश मिलके सहयोग करने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं ऐसे सामरिक खितों को दोनों देश मिलकर प्राप्त करने का प्रयास कर रहे हैं और लोकतंत्र जैसे सांझे मुल्यों को संचालित करने और प्रसारित करने का भी काम कर रहे हैं क्यों कि एक तरफ है विश्व का सबसे पुराना लोकतंत्र अमेरिका और एक तरफ है विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र यानि भारत तो हमारी विचार धारा राजनितिक मुद्दों पे जो हमारी सोच है डेमोक्रेसी है इन सब मामलों में भारत और अमेरिका स्वभाविक में प्रचान पड़ते हैं तो इन सारे मुद्दों को लेके वर्तमान में भारत और USA अपने संबंधों को शेयर करते हैं यहां तक समझ में आ गई 2004 तक यह हुआ अब होता है 2005 में एक बड़ा बड़ी घोशना होती है ध्यान रखेगा द्वी पक्षिय असेन्य समझोते पर अपने मंतव्य की घोशना करते हैं USA कि भई द्वी पक्षिय जो प्रमानू असेन्य समझोता है वो भारत के साथ करेगा ध्यान रखेगा प्रमानू असेन्य समझोता करने के लिए करिया के बाद 2008 में भारत के साथ असैन्य प्रमानू समझोता किया और यह समझोता दोनों देशों की दोनों देशों के संबंधों में एक मील का पत्थर साबित हुआ मील का पत्थर साबित क्यों हुआ क्योंकि भारत विश्व का एक मात्र ऐसा देश था जिस पे बिना किसी बाउंडेशन जैसे NSG की सदस्यता के बिना अमेरिका ने यह समझोता किया और इसके बाद अलग-अलग देशों के साथ भारत के असैन्य प्रमानू समझोते हुए यहा I.R. के किसी भी कंसेब्ट को दो-तीन तरीके से समझना होता है हमने जोग्रफी देखी हमने अमेरिका की सिचुएशन देखी स्थि देखी हमने प्रिष्ट भूमी को देखा और प्रिष्ट भूमी को हमने मोटे-मोटे तोर पर तीन भागों में डिवाइड करके देख लिय हमें ये समझने की जरूरत होती है दोस्तों अंतराष्ट्रे संबंधों में जैसा मैंने अभी मालदीव्स में भी आपको पढ़ाया है कि कोई भी देश दूसरे देश के लिए कितना महत्वपूर्ण है अब इंडिया और अमेरिका के संबंध वर्तमान में नई दिशाओं को च्छू रहे हैं मैं बताऊंगी कि अलग-अलग सहीयोग के छित्र मतलब दुनिया भर के सहीयोग के छित्र है हमारे अमेरिका के साथ और याद रखिएगा अलग-अलग सहीयोग छित्र पे अलग-अलग मेंस का कोशिन बन सकता है जैसे मालदीव में ज़्यादा स्कोप नहीं था तो मैंने दो दिन में क्लास खतम करवा दी चाइना में जैसे मैंने अलग-अलग जहाँ-जहाँ स्कोप था मेंस के कोश्षन का मैंने अलग-अलग चाहे रिण जाल कूटनिती है चाहे economic relation है दोनों के क्योंकि economic relation पे सीधा कोश्षन बन सकता है चाहे string of pulse है है ना, इसी तरीके से USA के साथ अलग-अलग मुद्दों पे कोशिन बन सकते हैं जैसे रक्षा नेती पे अलग से कोशिन बन सकते हैं रक्षा संबंधों पे है ना, H1, Visa, Issues वगेरा जो चलते रहते हैं उन पे अलग से कोशिन बन सकते हैं ठेरो टॉपिक हम करेंगे इंडिया-U.S में थोड़ा लंबे चलने वाली है क्लास लेकिन एक बात का ध्यान रखेगा यदि आपने इंडिया-U.S. रिलेशन्स को अच्छे से कर लिया इन पांचे क्लासे में उसकी बन कहीं से भी कोशिन आएगा इंडिया-U.S. रिलेशन्स में बाहर नहीं जाएगा ठीक है तो थोड़ा पेशन्स रखना पड़ेगा आप लोगों को यहाँ पे जो मैं बता रही थी हमें ये देखना बहुत जादा जरूरी है कि भाई ये जो संबंध इतनी बहतरीन तरीके से आगे बढ़ रहे हैं सकारात्मक दिशा में इसके पीछे कुछ रिजन होगा यानि दोनों दृष्टिकोंड से हमें संबंधों को देखना पड़ेगा पहला दृष्टिकोंड ये कि भारत USA के लिए क्यों महत्वपून है क्योंकि कोई भी संबंध निर्वात में नहीं पैदा होते हैं संबंधों में यदि व्यापकता आ रही है उसके पीछे कुछ ना कुछ रीजन जरूर होंगे क्योंकि अंतर राष्टे राजनीती में प्रतेक राष्ट अपने राष्टे हितों को देखते हुए अपनी विदेश निति का निर्धारन करता है तो ऐसे में USA के लिए भारत महत्वपूर है तभी तो USA भारत के साथ संबंधों को नई दिशा दे रहा है है ना तो हमें कम से कम 78 पॉइंट में ये समझना जरूरी है कि आखिर भारत USA के लिए क्यों जरूरी है ठीक है और इसी के साथ पे एक्ष्य हम दूसरा पॉइंट ये समझेंगे कि USA भारत के लिए क्यों महत्वपूर है सबसे पहला तार्गेट हमारा प्रिश्ट भूमी समझने के बाद यही होना चाहिए बास समझ में आई वच्चे जब हम इन दोनों मुद्दों को कवर कर लेंगे उसके बाद हम भारत और USA के सहयोग के छेत्रों में जाएंगे सहयोग के छेत्र कौन कौन से और एक एक सहयोग के छेत्र को हम डिटेल से पढ़ेंगे उसके बाद हम चुनोतियों को देखेंगे और एक एक छेत्र की चुनोतियों को अलग-अलग देखेंगे और समाधान को देख लेंगे और जो कुछ विशिष्ट मुद्दे है भारत और USA के बीच में उन मुद्दों को देख लेंगे तो हमारा इंडिया USA यह दोनों देखें दोनों देशों के संबंधों की वर्तमान स्थि को धिक आधार पर एक वैश्विक रणनीतिक भागिदारी के दोर पे विशित जկानी हम दुवी पक्ष मंबंधों को बहतरी न तूरी के से शियर करते हैं खेत्रिय और वेश्विक मुद्दों पे जो लोक्तांत्रिक मुल्लै ऊनको प्रचारित प्रसारित करने के तोर पे हम बहतर काम कर रहे हैं हम रण soprano क्रण नितिक सांज्यदार के तोर पे क इसके साथ ही आप संबंधों में प्रगाड़ता देख सकते हो कुछ प्रतिकात्मक चीजे होती हैं इन सब मुद्धों का वैसे बहुत जादा महत्व नहीं होता लेकिन प्रतिकात्मक तोर पे महत्व होता है जैसे 2015 की गंतंत्र दिवस के मुख्यातिति के तोर पे राश्ट्र पति को विशेश अति थी के तोर पे एक तरीके से इन्वाइट की आमंत्रित किया 2016 की यदि बात करें तो संयुक्त वक्तव्य दिया था भारत और अमेरिका ने संयुक्त वक्तव्य का मतलब होता है बैठे बातचीत की और मिलके एक धोशना जारी की संयुक्त वक्तव्य में भारत और अमेरिका को 21 शताबदी के स्थाई भागीदारों के तोर पे परिभाशित किया गया है इन सब बातों का प्रियोग आप जब इंडिया-U.S. रिलेशन मानलो कोई कोशन आता है तो आप अपनी भूमिका में कर सकते हो बिलकुल कोमा दे दे के इससे इफेक्टिव हो जाता है आपका अंसर कि 2016 में 21 सदी के स्थाई भागीदारों के तोर पे इंडिया और USA की पहचान की गई है इसी तरीके से हम 2017 की बात करें तो परसपर भागीदारी के द्वारा स्मृध्धी का आहवान किया गया कि हर छेत्र में भागीदारी के माध्यम से हम स्मृध्धी, विकास, वृध्धी, इत्यादी की तरफ अग्रसर होंगे और द्वी पक्षिय सहयोग यदि हम USA के साथ शेयर करते हैं तो ये द्वी पक्षिय सहयोग भी विविधता पूर्ण है और बहु छेत्री हैं, बहु आयामी हैं जैसे इसमें कुछ-कुछ छेत्र आप यहाँ पर देख सकते हो, इनको मैं डिटेल से बताने वाली हूँ जैसे व्यापार और निवेश के लेवल पे हम क्या कर रहे हैं, रक्षा और सुरक्षा के छेत्र पे हम क्या कर रहे हैं शिक्षा, विज्ञान, मतलब इनको अलग-अलग भी लिख सकते हो, शिक्षा के छेत्र में क्या कंट्रिब्यूशन है, क्या सही योग के छेत्र हैं दोनों देशों के विज्ञान और प्रद्योगिकी के छेत्र में क्या सही योग के छेत्र हैं दोनों देशों के इसके अलावा साइबर सुरक्षा में, उच्च प्रोध्योगिकी में, असैन्य प्रमानु उर्जा में, अंत्रिक्ष प्रोध्योगिकी और अनुप्रियोग में दोनों देश ये हर लेवल पे सहियोग के छेत्र शेयर करते हैं तो आपको ये जो द्वी पक्षिय संबंध दिख रहे हैं, ये बहु आयामी है, ये बहु छेत्रिय है, विविधता पूर्ण है, ऐसा तो नहीं है कि हम कुछी चुनिंदा छेत्रों में काम कर रहे हो, आपको कोई भी छेत्र अगर दिखे, हर छेत्र में हम USA के साथ मिलके संब संबंधों को आगे बढ़ा रहे हैं, चाहे वो स्वच उर्जा हो, परियावरन हो, हैल्थ हो, एजुकेशन हो, एग्री कल्चर हो, इंडस्ट्री हो, साइबर सिक्योरिटी हो, और पीपल टू पीपल कनेक्ट हो, नागरिकों से नागरिकों का समवाद हो, तो इन सब छेत्र में हम बेसिकली अमेरिका के साथ अपने द्वी पक्षिय संबंधों को चेयर करते हैं, यह हो गई भारत और अमेरिका संबंधों की प्रिष्ट भूमी, ठीक है, तो यहां तक मेरे हिसाब से आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं आई होगी, एक बात ध्यान रखिएगा दोस् मैं हाँ पे न काफी विस्तार से आपको बता सकती थी, 1947 से बिसिकली 1955 तक क्या हुआ, पच्पन से 60 तक क्या हुआ, अमेरिका की कौन से राश्ट्र पती आए, उन्होंने भारत के संदर्भ में क्या नितियां अपनाई, लेकिन आपको वो सब कुछ काम नहीं आएगा, आपक देखो, प्रिष्ट भूमी जरूर पता होनी चाहिए, मैं हर क्लास में प्रिष्ट भूमी करवाती हूँ, ताकि किसी भी देश के साथ संबंधों का दायरा क्या रहा है, संबंधों की दिशा क्या रही है, वो हमको पता लग जाए, इसके अलावा प्रिष्ट भूमी का कभी कोशन नहीं पूछेगा लेकिन प्रिष्ट भूमी आपको बस इस लेवल पर पता होने चाहिए कि हमको बस यह पता लग जाए कि कैसे कैसे फेज आए हैं क्या हमेशा से संबंध सकारात्मक रहे हैं क्या हमेशा से संबंध नकारात्मक रहे हैं या संबंधों में कुछ फ् वर्तमान संबंद हैं, उनका दायरा पता होना चाहिए कि भई वर्तमान संबंद चाहे 2016 का वक्तव्य है, 17 का वक्तव्य है, या फिर सहयोग के अलग-अलग छेत्र हैं, ठीक है? तो ध्यान रखेगा, यहां तक मेरे हिसाब से आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी. अब अगला मुद्दा हम उठाएंगे, जो मैंने अभी दो इशू बताये थे न, अब हम एक एक करके एक दूसरे देश का महत्व देखेंगे, एक दूसरे देश के लिए. जैसे सबसे पहले मैं बताऊंगी कि अमेरिका के लिए भारत क्यों मायने रखता है? आखिर अमेरि पीपल टू पीपल कनेक्ट हो, है न, हर छेतर में संबंधों को बहतर बना रहे हैं, भई कुछ ना कुछ तो लॉजिक होगा, तो एक एक करके हम पॉइंट वाइस देखेंगे कि आखिर भारत युएसे के लिए क्या मायने रखता है? भारत युएसे के लिए क्यों महत्व है, ठीक है? ध्यान रखिएगा, सबसे पहली बात यदि मैं कहूं कि दोनों देशों, मतलब भारत युएसे का एक अपरिहार ये, भागीदार है, क्योंकि भोगोलिक दृष्टे से अमेरिकी राष्टे हितों के लिए दो सबसे तातकालिक समस्त्या ग्रस्त छेतरों के नज इरान, इराक से शुरू होते हुए, यहाँ पर आपका आजाता है मीडल इस, ठीक है? अब अमेरिका के लिए ये छेतर महत्वपूर्ण है, क्यों? तेल प्लस अन्य संसाधनों के दृष्टिकोंड से, ये छेतर अमेरिका के लिए महत्वपूर्ण है, अफगानिस्तान, अम इस पे, एक पर छोटा सा क्रक्स बता देती हुँ, ताकि आप लोगों को याद आ जाए, यूएससर ने 1979 में अफगानिस्तान के उपर हमला बोला, और अमेरिका को ये डर बैठ गया, कि यदि अफगानिस्तान तक यूएससर की पहुँचा जाती है, तो दक्षिन हिंद इस रीजन पे, यूएससर अपना प्रभाव स्थापित करने का प्रयास करेगा, तो अमेरिका ने, बेसिकली, यूएससर की सेनाओं को खदेडने के लिए अपरत्यक्ष तोर पे अपनी भूमी का निभानी शुरू की, यानि अफगानिस्तान की लोकेशन ऐसी है, जो अमेरिका के हितों के समर्धन के दृष्टिकोर से काफी महत्वपूर है, तो ये दोनों छेत्र समस्या ग्रस्त हैं, वरतमाने, है ना, चाहें मीडलिस्ट ले लो, अलग-अलग देशों में, अलग-अलग समय पे, दुनिया भर की समस्याइं चलती रहती है, अफगानिस्तान, तो मैं पे है, तो इस भोगोलिक लोकेशन के दृष्टिकोर से USA के लिए भारत महत्वपूर है, अब यदि हम दूसरे आधार पे बात करें, भारतिय भूभाग, अच्छा, यहां पे अफगानिस्तान और मध्यपूर, ये दोनों भारत की सन्निकट है, तो भारत की भूमिका का प् हिंद महासागर, यदि मैं हिंद महासागर की बात करूँ, मैंने कई बार बताया है, तो विश्व के 50% कंटेनर और 70% तक जहाज जनित तेल और पेट्रोलियम का यातायात होता है हिंद महासागर से, और ये हिंद महासागर अमेरिका के व्यापारिक, सुरक्षा, सैन्य आध अधारों के लिए भी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, और दूसरी चुनोती चाइना है दोनों देशों के बीच में, चाइना की आक्रमक्ता और चाइना की बढ़ती उपस्थती को भी रोकना है, अमेरिका को, तो ऐसे में कौन सा देश अमेरिका के साथ सहभागी तोर पर काम कर सकता है, जिसके लिए जिन दोनों देशों के लिए एक बड़ी चुनोती हो जाएना, है ना, तो ध्यान रखेगा, हिंद महासागर के दृष्टि कोन से भी यदि हम देखें, तो भारत अमेरिका के लिए महत्वपूर्ण है, तो मध्यापूर, अफगानिस्तान औ अगली बात यदि मैं कहूं, तो भारत की बढ़ती राष्टे चमताएं, अमेरिका के लिए अपने राष्टे हितों को आगे बढ़ाने का एक अवसर प्रदान करती है, भारत आज विश्व की सबसे बड़ी अर्थ्विवस्थाओं में शुमार होने की कगार पे है, यदि भारत के हर छेत्र की बात करें, तो ध्यान रखेगा भारत के पास दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी खल सेना है, चोथी सबसे बड़ी वायू सेना है, और पाच्वी सबसे बड़ी नो सेना है, और इन तीनों सेवाओं का आधुनी की करण हो रहा है, है ना, खल सेना, के पास एक अवसर है अपने हत्यारों को बेचने का अपनी तक्नीकों को शेयर करने का अना तो एक बड़ा बाजार सिध होता है भारत अमेरिका के लिए भारतिय वायू सेना और नो सेना के पास विश्वस्तरिय गानी क संसाधन है और इनकी सेना उसमें से अधिक की तलाश कर रही है, यानि हमें यदि तकनीक, हथियार, संसाहन चाहिए, तो हम यूएस, दोनों पैरलल है यह, हमें तकनीक चाहिए, हथियार चाहिए, तो हमारे लिए यूएसे इंपोर्टेंट हो गया, उन पॉइंट की बात मैं अलग से करूँगी, लेकिन तो USA की कंपनियों को एक बड़ा बाजार मिल सकता है ना भाई मिल ही रहा है आज की डेट में रक्षा आयात में भारत बड़े स्तर पे अमेरिका से रक्षा आयात कर रहा है ना तो ये पॉइंट जैसे सा ये इस पॉइंट ओफ यू से भारत महत्वपूर्ण है अमेरिका के ल प्रयासरत है रश्या के साथ कि हम जो हथियार है उनके अब उनके प्रसार को कम करने का प्रयास करें तो ऐसे में भारत एक स्वभाविक सहयोगी हो सकता है अमेरिका का क्योंकि भारत स्यम चाहता है प्रमानू प्रसार या अन्य हथियारों का प्रसार हो तो इस छेत्र में भ बात करूँ भारत के इंपोर्टेंस की तो भारत के व्यापक राजनीक संबंद हम विश्व के अलग-अलग संगठनों से ना टो भारत की कोई ऐसी मतलब भारत की एक बहुत ही शांदार इमेज है अंतर राष्टे प्रद्रिश्य में चाहे वो द्वीपक्ष्य संबंधों के लेवल पे हो चाहे वो छेत्रिय संबंधों के लेवल पे हो चाहे वो अंतर राष्टे संगठनों के लेवल पे हो सुरक्षा परि यानि इन सब माध्यमों से इन सब आधारों पे देखे तो भारत एक महत्वपूर्ण कि सहयोगी बनके उभर सकता है अमेरिका का ठीक है इती बास समझ में आ गई इस दृष्टिकोंड से जो भारत की छवी है भारत की स्थिति है इस पॉइंट ओफ यू से भी अमेरिका के लिए इंपोर्टेंट हो जाता है साथ ही वर्तमान में जो समस्याएं है जैसे आतंक वाध है जैसे कट्र वाध है उसके खिलाफ भारत की स्थिति संयूग्त राज्य अमेरिका के समान है अमेरिका भी तरस्त है भारत भी तरस्त है भारत भी चाहता है कि कट्र पंथ आतंक वाध का अंतराष्ट समाधान हो अमेरिका भी चाहता है तो दोनों देश इस छेत्र में भी सहीयोग कर सकते हैं अब यदी मैं बात करूँ भारत के अंग्रेजी बोलने वाले और पश्चिमी उन्मुख अभिजातवर्ग मध्यमवर्ग अमेरिकी फर्मो संस्थानों में अपने समकष्टों के साथ आराम से साज्यदारी करते हैं 2.8 मिलियन से अधिक भारति मैरिकी अमेरिकी शामिल हैं मतलब बोड़ इस तर पे 2.8 मिलियन भारति aos अपने दौरान जब और मोधी गए थे एक indirect appeal थी है ना कि चुनाओं में vote किसको करना है इस दृष्टिकोर्ण से भी भारत का अपना एक importance है शिक्षा में या अमेरिका की बड़े बड़े जो forms है चाहे वो बड़े इस तरफे service sector में भारतियों का बड़ा योगदान है तो अमेरिका की economy में भारतियों का एक बड़ा participation है इस point of view से भी देख सकते हैं साथ ही हम ये बोल सकते हैं दोस्तों कि भारत जैसे जैसे आधुनी की करण की तरफ बढ़ रहा है विकास की तरफ बढ़ रहा है क्योंकि भारत में अभी काफी scope है आधुनी की करण का आप दिल्ली सात्मक् विकास का आधुनी की करण टैना जैसे बुनियादी धाचा यह वो बिल्डिंग्स होचा है वो परीवहन हो चाहे वहём और चह्यों वित्रण हो रक्षा हर्ड्वेर हो तो उसपे भारत आने वाले समय में कि हर बोडॉलर खर्च करेगा। जैसे जैसे विकास होगा, वैसे पूरे भारत के विकास की तरफ सरकार का ध्यान जाएगा, जाना भी चाहिए, तो ऐसे में स्कोप है कि खर्बो डोलर भारत इन अवसरंचनात्मक विकास पे खर्च करेगा, भारत को इस व्यापक परिवर्तन को अंजाम देने के लिए विशे विशेषजग्यता चाहिए, क्या, प्रद्योग्यकी चाहिए, कई बात है, और इस विशेषजग्यता और प्रद्योग्यकी को देने के लिए अमेरिकी कमपनियां तयार बैठी है, अब फ्री में तो देंगी नहीं, अमेरिकी कंपनिया लाभान्मित होंगी न, वजब हम यह कह सकते हैं कि अमेरिकी कंपनियों के लिए भारत अभी भी एक बड़ा बजार है और आगे आने वाले समय में और बड़े बजार के तोर पे सिद्ध हो सकता है तो इस दृष्टिकोन से भी अमेरिका के लिए भारत महत्वपूर्ण है जलवायू परिवर्तन को छोड़ भी मत देना क्योंकि जलवायू परिवर्तन के खिलाफ वैश्विक कारवाई के लिए भारत अमेरिका सहयोग महत्वपूर्ण है दोनों देश मिलके सहयोग कर सकते हैं इस छेत्र में और जो एक confusion है दोनों देशों के बीच में जलवायू परिवर्तन को लेके उस confusion को भी सहयोग के आधार पे ही दूर किया जा सकता है साथ में हम यह कह सकते हैं कि कई बहु पक्षे संस्थानों और सहयोग और स्विक्रत अंतराष्टे मान दंडों के विकास पर विश्व व्यवस्था के लिए प्रतिबद है भारत जो स्विक्रत अंतराष्टे कानून की और ले जाए यानि भारत एक ऐसी विश्व व्यवस्थ जो जहाता है, जो सहीयोग पे अधारित हो, जो समन्वे पे अधारित हो, जो बहुआपक्षय संस्थानों पे अधारित हो और इस विश्विव्यवस्था जिसमें स्विकृत अंतराश्य कानूनों का पालन किया जाए और विश्वी विवस्था बनाने में भी दोनों देश मिलके सहीयोग कर सकते हैं जैसे डेमोक्रेसी का प्रसार हो गया जलवायू परिवर्तन के खिलाफ लड़ना हो गया मतलब मिलके काम करना हो गया आतंक वाद कट्र पंथ के खिलाफ मिलके काम करना हो गया चाइना की आकरमकता को रोकने के लिए समुदरी सुरक्षा के लिए तो इन सब मामलों में भी दोनों देश एक दूसरे के सहीयोग पर निर्भर हैं इसके साथ ही यदि हम भारत की संस्कृति की बात करें कूटनीती की बात करें इसके पडोस में सदभावना पैदा की है जैसे भारत की सौफ्ट प सब्सक्राजया tych अवर के चलते आप किसी भी कंट्री का एक्जेम्पल लो मध्य पूरुग के देशों का चैनि आशयान के देशों का ठही ब्रेजील हो ँट अफरीका हो जापान हो दक्षिन कौरिया हो उन्षेशों के के लिए रणनीतिक तोर पे महत्वपूर्ण हैं उन सभी देशों के साथ भारत के अच्छे संबंध हैं तो ऐसे में भारत के साथ निकटता कि अमेरिका के रणनीतिक उद्देशों की दिशाँ को पूरा करने की दिशा में आगे बढ़ सकती हैं इसलिए भी अमेरिका के लिए भारत महत्वपूर्ण है, इसके साथ ही दोस्तों हम ये बोल सकते हैं, भारत की soft power दुनिया के व्यापक्षेत्रों में प्रकट हुई है, जहां हमारी civil society ने एक सकारात्मक छाप छोड़ी है, आप कोई भी आस पास के neighborhood first policy को ले लो, सागर को ले या अन्य भारत की नितियों को ले लो, हम सबसे पहले आपदा में खड़े होने वाले देश होते हैं, हम सबसे पहले सहियोग का हाथ पढ़ाने वाले देश साबित होते हैं, तो ऐसे में भारत की soft power है, उसने विश्व प्रद्रिश्यप एक सकारात्मक छाप छोड़ी है, औ और अमेरिका ऐसे देश के साथ संबंधों को यदि आगे लेके जाता है, तो निश्चित तोर पे अमेरिका के भी जो सामरिक हित हैं, रणनितिक हित हैं, या अन्य हित हैं, वो पूरे होएंगे, लोक तंत्र के द्रिश्टी कोण से देख लो, मैंने शुरू क्लास की पात में बताया, कि एक विश्व का सबसे बड़ा लोक तंत्र है, एक विश्व का सबसे पुराना लोक तंत्र है, तो ऐसे में लोक तंत्र के अधार पे भी दोनों देशों के मध्या साज्यदारी बनती है, इसमें कुछ एक पॉइंट छूट गए है, उनको आप नोट इस इंडो-पैसिफिक रीजन में चीन के प्रभाव को यदी कम करना है यदी प्री नैविगेशन की बात को लागू करना है या हम यह कह सकते हैं या इस छेतर में अमेरिका को अपने प्रभाव को बढ़ाना है तो इन सब कारियों के लिए अमेरिका को किसकी जरूरत और अमेरिका ने अपनी अलग-अलग घोशना पत्रों में भारत के इस पॉइंट ओफ यू से इंपोर्टेंस को जग जाहिर किया है कि इंडो-पैसिफिक रीजिन के पॉइंट ओफ यू से भारत अमेरिका के लिए काफी मायने रखता है क्योंकि इस छेतर में चाइना को य प्रत्यक्ष तोर पे कभी भी चाइना का विरोध नहीं करते हैं हम यह नहीं बोलते हैं कि हम इंडो-पैसिफिक खित्र में जो अपनी गतिविधियां बढ़ा रहे हैं वो हमारी गतिविधियां चाइना के खिलाफ है बास समझ में आई हम तो फ्री नैविगेशन और एक त अफ्गानिस्तान से तालिबान की सकत्र हट गई तो सौरी अथी इसक्ता आ घई अब भारट के साथ तो अमेरिका को काम करना पड़ेगा है ना सब प्व्यूंट ओ है हमने देखा कि भारत अमेरिका के लिए क्या मायने रखता है मैं एक बार पटा-पट बता देती हूँ चहे भोगोलिक situation हो जिसमें मैंने मध्यपूर्व, अफगानिस्तान और हिंद महासागर की location की बात की इसके साथ ही भारत की जो राष्टे चमताएं हैं चहे वो नो से ना ह थल से ना हो और वायू से ना हो हर छेतर में आधुनी की करण हो रहा है तो ऐसे में अमेरिका के पास बहुत अवसर है भारत को सही योग करने के लिए इसके बदले दोनों देशों का लाब होगा हमको तकनीक मिलेगी रक्षा संसाधन मिलेंगे और अमेरिका की कंपनियों को बास समझ में आई बच्चे इसके साथ ही अलग-अलग जो वैश्विक प्रयास है चाहे वो सामुहिक खथियारों का विनाश को लेके प्रयास हो चाहे जलवायू परिवर्तन को लेके प्रयास हो चाहे आतंकवाद को लेके कट्रपंथ को लेके प्रयास हो तो इन सभी प्रय मतलब द्वी पक्षिय संबंधों के लेवल पे छेत्रिय संबंधों के लेवल पे अंतराष्ट्य संगठनों में है ना तो ऐसे में भारत का कद बढ़ा है तो एक ऐसी कंट्री के साथ भारत अपने संबंधों को बहतर बनाने की दिशा में प्रयास करेगा जो अमेरिका के रण बैंक पे उनका सीधा सीधा असर है तो इस point of view से भारत important है शिक्षा के छेतर में सहयोग है साथ ही भारत की जो चमता है आधुनी की करण की अवसर अचनात्मक विकास की अलग-अलग छेतरों में खर्बो डोलर भारत खर्च करेगा तो ऐसे में अमेरिका की कंपनियों को इस तर पे लाब हो सकता है ध्यान रखेगा इंडो-पैसिफिक रीजन जरूर याद रखेगा क्योंकि वर्तमान में हमारे संबंधों का एक बड़ा आयाम है इंडो-पैसिफिक पॉलिसी याद रखेगा अमेरिका ने अपना एक अलग घोशना पत्र जारी किया है इंडो- पॉन है जलवायू परिवर्तन की बात मैंने करही दी या फिर अलग-अलग संस्थाओं में सहीयोग विश्विवस्था एक ऐसी बनानी जो नियम आधारित विश्विवस्था हो इस सब में भी भारत अमेरिका सहीयोग कर सकते हैं साथ ही फिर मैंने यहापे कहीं कंट्रीज इसका example दिया और यह बताया कि भारत के इन कंट्रीज के साथ बहतर संबंध है और यह सारे देश अमेरिका के लिए रणनीतिक दोर पे महत्वपूर्ण है तो इस संदर्भ में भी अमेरिका लाब उठा सकता है डेमोक्रेसी की भी बात कर दी मैंने और भारत की soft power की बात भी कर दी यहां पर बस एक पॉइंट चूट गया था लिखना तो इसे मैंने आपको explain कर दिया है इंडो Pacific Policy के केंडर में है भारत है अमेरिका का पूरा है इन फेक्ट अमेरिका ही नहीं जब हम यूरोप बगेरा भी पढ़ेंगे न तो चाहे फ्रांस हो चाहे फिर जर्मनी हो इंग्लैंड हो इन सब देशों के लिए भी इंडो पैसिफिक काफी महत पर रखता है अब कई बच्च ठीक है उसमें मैंने मेरे खाल से 70 के क्लासिस आसपास क्लासिस करवाई है एक थमनेल मिलेगा अलग से इंडो पैसिफिक रीजन है ना तो उसको जरूर सुन लेना साथ साथ सुनते रहोगे ना तो जो आपके कंफ्यूजन है वो साथ साथ निपढ़ते रहेंगे अदरवाइ के पूरे डायमेंशन को अच्छे से कवर किया हुआ है इस तरीके से कवर किया हुआ है कि इंडिया एंड इंडो पैसिफिक रीजन को लेकि अगर कोई भी कोशिन मनता है तो आप हस्ते हस्ते कर दोगे अगर आपने वो क्लास की है ठीक है ध्यान रखिएगा तो इतना हमने आज देख लिया कल हम देखेंगे कि USA भारत के लिए क्या माइने रखता है और इसके बाद फिर हम सांझेदारी में आ जाएंगे कि दोनों देशों के भी सहीयोग के क्या-क्या छेतर है और सहीयोग के एक-छेतर को हम डिटेल से आगे बढ़ेंगे इससे पहले मैं रिवाइ करना चाहते हैं तेरा से चोदर महीनों को बहुत ही बहतरीन तरीके से बिना किसी व्यवधान के अनुशाशित तरीके से यूटिलाइज करना चाहते हैं तो निश्चित तोर पे आपको इस बैस से जुड़ना चाहिए दो साल की वैलिडिटी होगी दो साल तक आप कितनी बार क्लास को देख सकते हैं सुन सकते हैं पीटी पास करते हैं तो चार महीने की रेजिडेंशियल सुविधाए हैं मतलब हम आपको दिल्ली में रहके अपनी गाइडेंस में पढ़ाएंगे आपके इंटरव्यू तक आपके फाइनल सेलेक्शन तक आपके साथ जुड़े लिएंगे अगर एड्मिशन लेना है तो स्टेडिया क्यों या वेबसाइट पर जाना है या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शैन बोक्स में लिंक दिया होगा वहाँ पे जाके आप एड्मिशन ले सकते हैं ध्यान रखेगा अगर एड्मिशन लेने का मन है तो कोड यूज क मेरे सारी क्लासस के लिंक, नोटिफिकेशन, टाइमिंग, सब कुछ यहाँ पर मिल जाएगा आपको इसे जरूर जोइन कर लीजेगा, इसके लाबा इंस्टेग्राम और फेस्बूक पेज सेम नाम से है, यहाँ पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, अब एक बार पटा- समझोते को भी देखा, जिस पर फाइनली हस्ताक्षर 2008 में हुए, और वर्तमान स्टिथी को हमने एक आधार पर मतलब थोड़ा सा देख लिया कि क्या वर्तमान संबंध है, वर्तमान संबंध यहाँ पर मैंने डिटेल से नहीं बताए हैं, ध्यान रखना कभी यह सोचो कि मै इतने डिटेल में पढ़ने वाले हैं, उसके बाद सीधा में आ गई थी, अमेरिका के लिए भारत क्यों मायने रखता है, यह बहुत इंपोर्टेंट सेग्मेंट है, सीधा कोशन कभी भी बन सकता है, तो मेरे हिसाब से आपको आज की क्लास अच्छी लगी होगी, यदि जरूर करें, शेर जरूर करें, कमेंट जरूर करें, जितना शेर कर सकते हैं, उतना शेर करें, यदि चैनल पे नई हैं तो सब्स्क्राइब जरूर करें, और जुड़े रहें इस क्लास से, इंटरनेशनल रिलेशन्स मैं पढ़ा रही हूं, तो बाहर कुछ भी नहीं बाहर जाएगा लेकिन आपको regular classes करनी होंगी और जब मैं ये पूरा complete करा दूँगी इंडिया यूएस तो इंडिया यूएस ते रिलेटिड मैं 4-5 मेंस के question answer भी जैसा कि मैं हर class के साथ deal कराती हूँ इसके साथ discuss कर दूँगी तो आपका काम खतम हो जाएगा ठीक है तो care ज़रूर कर देना मिलेंगे कल की class में तब तक के लिए जैहिन जभारत all the way हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें study IQ IAS हिंदी